आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Maha Adhyayan पर। वीडियोस को लाइक करें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। आज हम करने जा रहे हैं Worksheet number 11
और हमारा जो सब्जेक्ट है वो है मैथ्स। और आज की हमारी डेट है 3 NOVEMBER 2020। आज का हमारा टॉपिक है इंटीजर्स, एडिशन ऑफ इंटीजर्स। आज हम इंटीजर्स को ऐड कैसे करते हैं वो देखेंगे। In Vyomini Kumar's house there are stairs for going up to the terrace and for going down to the godown. अब देखिए इधर एक फोटो, इधर एक पिक्चर है ये वाली। अब ये देखिए यहाँ पर ये टेरेस है और ये गोडाउन है, ये ग्राउंड फ्लोर है। अब सुन, आ इधर देखें पढ़ेंगे। Let us consider the number of stairs going up to the terrace as positive integer, the number of stairs going down to the godown as negative integer and the number representing ground level as zero as shown in the adjacent figure. अब इन्होंने क्या किया है, इन्होंने ग्राउंड फ्लोर को ज़ीरो मान लिया है यहाँ पर, और जो ये 1 2 3 4 ये जो ये वाले जो 1 2 3 4 हैं इनको मान लिया पॉजिटिव इंटीजर्स क्योंकि ये ऊपर की तरफ जा रहे हैं इसलिए, और ये जो है नीचे की तरफ गोडाउन की तरफ जा रहे हैं इनको मान लिया है negative integers. Let's do the following. अब हमें क्या करना है शुरू करते हैं। Go 5 steps up from the ground floor. अगर हमें 5 स्टेप ऊपर जाना है ग्राउंड फ्लोर के तो ग्राउंड फ्लोर से 5 स्टेप ऊपर चलेंगे, 1 2 3 4 5। वैसे भी ये पॉजिटिव इंटीजर था तो प्लस 5 हो गया। अब go 3 steps down from the ground floor. अब ग्राउंड फ्लोर से नीचे जाना है तो माइनस में जाएंगे तो माइनस थ्री हो गया। Go to 6 steps up from the ground floor and then go 2 steps further from there. अब देखिए तो हमें बोला गया है कि 6 स्टेप पहले ग्राउंड फ्लोर से ऊपर चढ़िए, उसके बाद 2 फ्लोर और चढ़िए। तो अब देखिए 6 स्टेप चढ़े प्लस 6 और 2 स्टेप और चढ़ना है प्लस 2, इन दोनों को प्लस करेंगे तो 6 प्लस में 2 कितना हुआ 8। और जैसे सबसे बड़ी डिजिट क्या थी इन दोनों में, 6 और 2 में से प्लस में 6 बड़ी डिजिट थी और 6 के आगे क्या था प्लस, तो इसके आगे प्लस का निशान लग गया इसलिए 8 plus. Go 3 steps down from the ground floor and then go down further 4 steps from there. अब हमसे कहा गया है पहले ये 3 फ्लोर नीचे तो माइनस थ्री हो गया। उसके बाद कहा गया है माइनस, अ, 4 फ्लोर और नीचे जाइए उसके बाद तो माइनस फोर हो गया। अब हम इन दोनों को ऐड कर देंगे, माइनस थ्री और माइनस फोर को ऐड करेंगे क्या होगा, माइनस थ्री और माइनस फोर को ऐड करेंगे होगा 7, और इन दोनों में से बड़ा क्या है 4, उसके आगे क्या है माइनस का निशान, तो हो जाएगा माइनस का निशान इधर।
Minus seven. Go down five steps from the ground floor and then move up seven steps from there. अब हमें ग्राउंड फ्लोर से पाँच स्टेप नीचे आना है, माइनस फाइव पे आ गए, और उसके बाद सात स्टेप ऊपर जाना है, मतलब सात स्टेप ऊपर की तरफ चलना है। तो पाँच स्टेप तो यहीं पर ख़त्म हो जाएंगे, ग्राउंड फ्लोर पर जाएंगे, उसके बाद दो स्टेप और चढ़ जाएंगे, सात स्टेप हो जाएंगे, तो सात स्टेप ऊपर चढ़ना है। माइनस फाइव और सेवन को प्लस करेंगे तो क्या आएगा, अभी मैंने आपको बताया माइनस फाइव और सेवन को प्लस करेंगे आएगा प्लस टू, प्लस टू आ जाएगा। क्यों आया प्लस इसके आगे, क्योंकि सेवन के आगे प्लस था, इसलिए सेवन बड़ा है सेवन और फाइव में से, इसलिए प्लस टू यहाँ पर आ गया। देखिए बड़ा नॉर्मल सा तरीका है, माइनस फाइव तक हम आ गए थे, उसके बाद हमें क्या है सेवन स्टेप्स ऊपर चढ़ना है। जब सेवन स्टेप्स ऊपर चढ़ेंगे तो माइनस ये फाइव ऊपर चढ़े तो जीरो पे हो गए, उसके बाद और दो स्टेप ऊपर चढ़ेंगे तो टू पे आ जाएंगे, तो प्लस टू हो गया। इसलिए go six steps up from the ground floor and then eleven steps down from there. अब देखिए छः स्टेप ऊपर चढ़ना है, सिक्स फ्लोर पे आ गए तो यहाँ पे हमने लिख दिया प्लस सिक्स। उसके बाद हमने हमें प्लस करना है क्या, आगे क्या बोला है हमें ग्यारह फ्लोर स्टेप्स नीचे आना है। अब ये सिक्स फ्लोर से ग्यारह स्टेप नीचे आना है, छः नीचे आए तो जीरो पे, उसके बाद और नीचे गए तो पांच स्टेप और नीचे गए तो ग्यारह स्टेप्स नीचे आ गए, माइनस ग्यारह किया, ग्यारह और इधर माइनस और प्लस, प्लस माइनस क्या हो गया माइनस, माइनस किया तो हो गया माइनस फाइव, माइनस फाइव में आ गए, माइनस फाइव में आ गए। अब ये फाइव के आगे माइनस इसलिए लेगा क्योंकि यहाँ पर बड़े डिजिट में माइनस का निशान था, इलेवन के आगे माइनस का निशान था तो माइनस फाइव हो गया। और इधर से अगर हम इस फिगर में से लॉजिक समझें तो हम पहले छः फ्लोर ऊपर चढ़े तो पॉजिटिव सिक्स प्लस सिक्स, उसके बाद वहां से ग्यारह स्टेप नीचे आए। जब हम ग्यारह स्टेप नीचे आए तो छह स्टेप तो जो ऊपर चढ़े थे वो नीचे उतरे तो ग्राउंड फ्लोर पे आ गए, उसके बाद पांच स्टेप और नीचे उतरे तो माइनस फाइव पे पहुंच गए। चलिए कंक्लूजन क्या है हमारा वो पढ़ेंगे। पॉजिटिव इंटीजर प्लस में positive integer is equal to positive integer. अगर हम दो पॉजिटिव इंटीजर को ऐड कर रहे हैं तो हमारा आंसर पॉजिटिव इंटीजर ही होगा। नेगेटिव, अगर हम दो नेगेटिव इंटीजर को ऐड कर रहे हैं तो हमारा आंसर नेगेटिव इंटीजर में ही होगा। अगर हम एक नेगेटिव इंटीजर और एक पॉजिटिव इंटीजर को ऐड कर रहे हैं या एक पॉजिटिव इंटीजर और एक नेगेटिव इंटीजर को ऐड करना है तो इसमें क्या होता है, सबसे पहले नेगेटिव इंटीजर और पॉजिटिव इंटीजर का देख लेते हैं। नेगेटिव इंटीजर और पॉजिटिव इंटीजर को अगर ऐड कर रहे हैं तो नेगेटिव इंटीजर रहेगा व्हेन अगर हम माइनस और प्लस को माइनस प्लस होगा माइनस, माइनस प्लस माइनस होगा तो नेगेटिव मतलब माइनस किया जाएगा, और जो भी अगर नेगेटिव नंबर बढ़ा है तो माइनस का निशान आएगा, और प्लस और प्लस माइनस क्या होगा, प्लस माइनस होगा माइनस। जब यहाँ से होगा तो positive when numerical value of positive number is greater. अभी मैंने आपको बताया ना, जैसे 11 और 6 में से बताया था इनमें से, तो 11 का वैल्यू आगे माइनस था तो इधर इसलिए माइनस आ गया। तो यही बताया गया है कि जो उनसी दोनों डिजिट्स में से बड़ी होंगी उनमें से उनके आगे जो भी निशान होगा वो निशान उसके आंसर डिजिट में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं। आगे शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें अगर अभी तक नहीं किया है तो, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करें। अब देखिए ये स्पेलिंग गलत लिखी है एडिशन की, addition of integers on the number line. Number line पे कैसे एडिशन करते हैं वो हमें सिखाया जा रहा है, और ये प्लीज़ ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसके आगे नंबर लाइन के क्वेश्चन आंसर्स हैं और वो नंबर लाइन के क्वेश्चन आंसर्स आप खुद करेंगे, क्योंकि मैं यहाँ पर आपको नंबर लाइन वाले क्वेश्चन आंसर्स प्रॉपरली समझाने वाला हूँ, आपको ये प्रॉपरली समझने हैं, इसलिए देखिए अब यहाँ शुरू करेंगे। First we move 3 steps to the right from the 0 reaching 3। अब क्या है, ये 0 है नंबर लाइन में, 3 स्टेप्स हमें राइट की तरफ चलना है, राइट की तरफ मतलब पॉजिटिव की तरफ। तो ये हम 3 स्टेप चढ़े, जब 3 स्टेप चले तो हम आ गए 3 पे। Then we move 4 steps to the right of 3। अब 3 से भी राइट मतलब राइट मतलब पॉजिटिव की तरफ 4 स्टेप और चले, अब हम आ गए 3, अब 3 प्लस में 4 कितना हुआ 7, आ गया फिर एंड रीच 7, 7 पे पहुंच गए हम। तो 10 प्लस 3, पहले हमने तीन, तीन स्टेप चले थे, फिर प्लस 4, फिर हमने 4 स्टेप और आगे चले थे प्लस में ही, दोनों का ऐड किया तो हमारे पास क्या आंसर आया 7। 4 प्लस 3 कितना था 7। अब इन दोनों में से डिजिट कौन सी बड़ी है, 4 बड़ी है, 4 के आगे कौन सा निशान है प्लस का, तो यहाँ पर हो गया प्लस का निशान, इसलिए तो आंसर हो गया प्लस 7। अब देखिए इसी तरीके से इधर वाला देखेंगे example. First we move 6 steps to the right from zero reaching six. अब देखिए जीरो से सिक्स स्टेप्स राइट की तरफ चले, मतलब पॉजिटिव की तरफ चले, ये आ गए हम छः स्टेप आगे, जीरो में छः ऐड करेंगे कितना आएगा, छः, six. Then we move two steps to the left of six and reach four. अब सिक्स से दो स्टेप वापस चले लेफ्ट में, लेफ्ट का मतलब हो गया माइनस करना, माइनस किया सिक्स में से टू तो कितना हुआ, फोर आ गया, एंड रीच फोर, तो हम फोर पे पहुंच गए। अब देखिए थस पहले हम छह स्टेप चले थे पॉजिटिव, मतलब, अ, छह स्टेप आगे बढ़े थे, फिर हम दो स्टेप पीछे हो गए। जब हम दो स्टेप पीछे हुए और हमें इन दोनों का ऐड करना है, तो देखिए प्लस माइनस माइनस हो गया यहाँ से, ये प्लस और माइनस कितना क्या हुआ, माइनस। और माइनस करेंगे हम सिक्स में से टू को तो कितना होगा, फोर। आंसर हुआ फोर। अब इन दोनों में से कौन सा डिजिट बड़ी है, सिक्स या टू? सिक्स बड़ा है। सिक्स के आगे किस चीज का निशान है, प्लस का, तो फोर के आगे भी जाएगा प्लस का निशान, कितना हो गया, प्लस फोर। इसी तरीके से ये वाली वर्कशीट है, ओ सॉरी वर्कशीट का नाम, नंबर लाइन, नीचे वाली नंबर लाइन देखेंगे। First we move two steps to the left from zero reaching minus two. अब देखिए जीरो से सबसे पहले दो स्टेप माइनस की तरफ चले, लेफ्ट की तरफ चले, तो माइनस टू हो गया। Then we move five steps to the left of minus two and reach minus seven. अब माइनस टू पे पहुंचने के बाद माइनस मतलब पांच स्टेप और आगे चल दिए लेफ्ट की तरफ, तो माइनस फाइव हुआ। अब माइनस टू में से माइनस फाइव करेंगे तो हम पहुंच गए माइनस सेवन पे। देखिए कैसे, माइनस टू और माइनस फाइव इन दोनों को हम प्लस करते हैं तो प्लस माइनस क्या होता है, अब ब्रैकेट खुलेगा, प्लस माइनस माइनस, तो इधर हो गया माइनस टू, इधर हो गया माइनस फाइव, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस। ये चीज आपको ध्यान रखनी है, आपको जो भी मैंने पीछे समझाया था उसको प्लीज ध्यान दिमाग में बैठा लीजिए। जैसे मैं कह रहा हूँ ना plus minus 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 plus, तो ये चीज ध्यान में बैठा लीजिए। देखिए माइनस, यहाँ से हमने ब्रैकेट खोला, ब्रैकेट खोलने के बाद प्लस माइनस माइनस हो गया तो माइनस फाइव माइनस टू, इसका ये हो गया माइनस टू माइनस फाइव। अब माइनस माइनस होता है प्लस, तो इन दोनों को प्लस करेंगे, फाइव में टू प्लस किया कितना हुआ सेवन, और इन दोनों में से डिजिट कौन सी बड़ी है, फाइव और टू में से कौन सा बड़ा डिजिट है, फाइव। फाइव के आगे किसी का निशान है माइनस का, तो माइनस सेवन, इसका आंसर हो गया माइनस सेवन। इसी तरीके से हमारी ये वाली नंबर लाइन भी है। आगे बढ़ते हैं, ये सब आपको समझ में आ गया होगा।
यूजिंग द, अब हमें क्या क्वेश्चन आंसर्स करने हैं। अब हम क्वेश्चन आंसर्स करेंगे क्वेश्चन नंबर 1। अब ये क्वेश्चन नंबर 1 जो है, ये मैंने भी आपको कहा था नंबर लाइन ठीक से समझना। तो using the number line write the integer which is, अब हमें ये नंबर लाइन पे करना है, तो नंबर लाइन पे ये लोग कर, आप लोग अपने आप करेंगे ये वाले तीनों। और क्वेश्चन नंबर 3 का जो क्वेश्चन नंबर 3 है ये भी नंबर लाइन पे होना है, तो ये वाला क्वेश्चन भी आप अपने आप करेंगे नंबर लाइन पे। अगर आपको इन को दोनों क्वेश्चंस में, क्वेश्चन नंबर 1 में क्वेश्चन नंबर 3 में कोई भी डाउट होगा तो आप क्वेश्चन नंबर और क्वेश्चन नंबर का कौन सा पार्ट ए बी सी, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन नंबर 1 है तो 1 का ए बी सी कौन से में दिक्कत है, क्वेश्चन नंबर 3 के ए बी सी डी कौन से पार्ट में दिक्कत है, ये आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा, मैं आपको सॉल्व करके उसका सॉल्यूशन जरूर दिखाऊंगा। अब देखिए question number 2, question number 2 का है फाइंड द सम ऑफ। अब हमें सम फाइंड करना है, हमें ए पार्ट दिया गया है, ये रहा 21 एंड माइनस ट्वेल्व। अब हम 21 को और माइनस ट्वेल्व को ऐड करेंगे तो देखिए 21 प्लस में माइनस ट्वेल्व, अब 21 को हमने माइनस ट्वेल्व में ऐड किया, जब माइनस ट्वेल्व में ऐड किया तो हमारे पास क्या आ गया, अब देखिए अब ये ब्रैकेट खुलेगा यहाँ से, ये खुल गया, प्लस माइनस क्या होता है माइनस, तो 21 माइनस ट्वेल्व आ गया, 21 में से 12 गया कितना हुआ 9। अब देखिए 21 और 12 में कौन सा बड़ा है 21, 21 के आगे क्या है प्लस। अब ये प्लस क्यों कह दिया मैंने, क्योंकि जब यहाँ पर कुछ भी नहीं होता तो ये प्लस माना जाता है। 21 प्लस में है तो 9 के आगे भी क्या हुआ प्लस। अब देखिए इसी तरीके से minus twenty five and minus sixty one, minus twenty five हमने यहाँ लिख लिया, प्लस का निशान आ गया बीच में, ब्रैकेट में हमने माइनस सिक्सटी वन लिख लिया क्योंकि प्लस माइनस का निशान एक साथ नहीं लगा सकते, तो ब्रैकेट में लिख लिया। अब हमने ब्रैकेट ओपन किया, प्लस माइनस माइनस, ये माइनस का निशान आ गया, minus twenty five minus sixty one, minus minus क्या होता है प्लस, माइनस माइनस प्लस होता है, तो 61 और 25 को ऐड किया तो 86, और इन दोनों में से कौन सी बड़ी वैल्यू है 61, 61 के आगे क्या है माइनस, तो यहाँ पे माइनस एट्टी सिक्स। इसी तरीके से माइनस फिफ्टी सिक्स प्लस में थर्टी नाइन। अब देखिए माइनस फिफ्टी सिक्स यहाँ लिख लिया, थर्टी प्लस थर्टी नाइन यहाँ लिख लिया और बीच में प्लस का निशान लगा दिया, प्लस का साइन लगा दिया और इसको प्लस थर्टी नाइन को कर लिया ब्रैकेट में। अब इसका ब्रैकेट ओपन करेंगे, प्लस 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 होता है, तो ये प्लस हो गया हमारे पास। माइनस फिफ्टी सिक्स इधर है, थर्टी नाइन इधर है, इन दोनों को अब देखिए माइनस इधर है तो प्लस इधर है, प्लस माइनस माइनस होता है या माइनस प्लस माइनस होता है, तो माइनस करेंगे, माइनस करने में इन दोनों को माइनस करने पे आएगा 17, और बड़े बड़ा डिजिट कौन सी है 56, 56 के आ गया माइनस का निशान, तो यहाँ पर भी आ जाएगा माइनस का निशान, माइनस सेवनटीन।
और इसी तरीके से D part plus one fifty four plus eighty five. अब देखिए प्लस वन फिफ्टी फोर यहाँ लिख लिया, प्लस का निशान लगाया, अब ये हो गया ब्रैकेट में प्लस एट्टी फाइव। क्यों? क्योंकि प्लस और प्लस दोनों निशान, दोनों जो साइन है वो एक साथ नहीं लगा सकते, इसलिए इसको ब्रैकेट में ले लेते हैं। तो अब हम ब्रैकेट ओपन करेंगे, प्लस वन फिफ्टी और ऐसी का ऐसी रहेगा। अब ये ब्रैकेट खुलेगा, प्लस और प्लस प्लस क्या होगा, प्लस प्लस प्लस, तो ये प्लस हो गया और 85 ऐसी का ऐसी यहाँ पर आ गया। अब देखिए, अब फिर यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर प्लस है, प्लस प्लस क्या होता है, मैंने अभी आपको बताया था प्लस प्लस होता है प्लस। तो 154 को 85 से प्लस कर लेंगे, आंसर आएगा 239। इन दोनों में से कौन सी डिजिट बड़ी है, 154। 154 के आगे क्या है, प्लस, तो इसलिए यहाँ पर कोई निशान नहीं है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। और जो क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर थ्री आपको बोला कि आप लोग करेंगे नंबर लाइन से, वो प्लीज़ ज़रूर करें। अगर कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कर देना कि जी क्वेश्चन नंबर वन नहीं हुआ, या क्वेश्चन नंबर वन का कौन सा पार्ट नहीं हुआ, A part, B part, C part, या क्वेश्चन नंबर थ्री का A part, B part, C part, D part, जो भी पार्ट नहीं हुआ वो मेंशन जरूर कर देना, जिससे कि मैं आपको सॉल्व कर सकूं जो भी आपकी क्वेरी हो उसको। और अगर चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर अब आप अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करेंगे तो वो भी वर्कशीट को थोड़ा जल्दी से कर सकेंगे और अच्छे तरीके से समझ सकेंगे। तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ हमारी जो वर्कशीट्स हैं उनको शेयर करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन नई वीडियोस का सबसे पहले मिल सके और आप अपनी वर्कशीट्स को आसानी से कंप्लीट कर सकें। Thank you.